जब घर में कुछ ना हो और पड़े हों प्याज और टमाटर तो चलिए आज हम इन्हीं की एक नई रेसिपी बनाते हैं। यकीन मानिए, बहुत बढ़िया और स्वादिष्ट रेसिपी बनेगी। जिसके लिए मैंने चार प्याज और दो टमाटर लिए हैं। टमाटर और प्याज को मैंने बड़ा बड़ा काट लिया है। अब तेल चढ़ा के टमाटर को और प्याज को अच्छी तरह भूनेंगे। पहले मैं प्याज को भूनेंगे। ये देखिए, अच्छी तरह से फ्राई करेंगे इनको। और हमने बड़े बड़ा काटा है, जिससे ये अपने आप ही सारी प्याज खुल जाएँगी और इनको अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। अब हम इसमें अपने कटे हुए टमाटर डालेंगे और इनको भी फ्राई करेंगे। यकीन मानिए, आपने ये रेसिपी पहले नहीं बनाई होगी और आप बना के देखिए। जी, रोज़ की सब्ज़ी, दाल सब्ज़ी खा के बोर हो गए हो तो कुछ अलग बना के और इसको ट्राई करके देखिए। बहुत ही बढ़िया और स्वादिष्ट रेसिपी बनेगी ये। और इसको अच्छी तरह से भून लेंगे और ये हमारे भून के तैयार हो चुके हैं। इसमें से आधे आधे से ज़्यादा हम इसको निकाल लेंगे। और अब इसमें हम जो बचे हुए प्याज टमाटर, इसमें धनिया, जीरा और अदरक डाल के इनको अच्छी तरह से भूनेंगे। बहुत ही जल्दी दो मिनट में बनने वाली ये रेसिपी है। आप यकीन मानिए, आप इसको बार बार बनाएँगे जब एक बार बना लेंगे इसको। अब हम उसको निकाल के इसमें जी, बचे हुए तेल में जीरा और कसूरी मेथी डालेंगे और जो हमने ये पेस्ट बनाया है टमाटर और इसका, ये भी इसमें डालेंगे और अच्छी तरह से भूनेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छी तरह से भूनेंगे। अब थोड़ा इसमें दही डालेंगे, क्योंकि प्याज जो होती है ना, ये मी, थोड़ी मीठी होती है। सब्ज़ी बनने के बाद इसकी मिठास आ जाती है। तो इस वजह से थोड़ा खट्टापन ला, लाने के लिए हम इसमें थोड़ा सा दही डालेंगे और ये जो हमने अब प्याज और टमाटर बचाए थे, अब वो हम इसमें डालेंगे और अब इनको अच्छी तरह से पकने देंगे। देखिए कितनी अच्छी सब। अब इसमें नमक, हल्दी और मिर्च डालेंगे और इसे अच्छी तरह से पकने देंगे। यकीन मानिए ये बहुत ही बढ़िया और jhatpat banne wali recipe है और खाने में बहुत अच्छी और स्वादिष्ट लगती है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मुझे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। और देखिए हमारी सब्ज़ी बन के तैयार हो चुकी है, क्योंकि सब्ज़ी ने तेल छोड़ दिया तो इसका मतलब हमारी सब्ज़ी बन के तैयार हो चुकी है। देखिए कितनी बढ़िया बनी है। और अब हम इसको कटोरी में डालेंगे। ये देखिए कितनी अच्छी और स्वादिष्ट सब्ज़ी बनी है, यकीन मानिए आप एक बार इसे घर पे बना के देखिए, आप इसको बार बार बनाएँगे। और जब दाल सब्ज़ी खा के बोर हो गए हो तो कुछ अलग तरह का।